दोस्तों आज इस वीडियो में जो अपडेट देने वाला हूँ वो उन लोगों के लिए है दोस्तों जो बंदा बारहवीं पास है, ट्वेल्थ पास है और उसके साथ ये वीडियो दोस्तों 25 फरवरी 2023 से पहले अगर देख रहा है तो दोस्तों ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है उन बंदों के लिए दोस्तों बारहवीं के बेस पे अगर वो साठ हज़ार का महीना कमाना चाहते हैं, कहाँ दोस्तों? गवर्नमेंट फर्म में दोस्तों। गवर्नमेंट फर्म यहाँ आप देख सकते हो, गवर्नमेंट सरकारी कंपनी Hindustan petroleum corporation limited, इसमें दोस्तों ट्वेल्थ के बेस पे ओपनिंग है, साठ हज़ार तक कमाने का आपके पास ऑफर है। और ये ऑफर मैं अपने हिसाब से नहीं बोल रहा दोस्तों, ये आपको मैं लिंक दूंगा कहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो। और ये वीडियो जैसे मैंने बताया कि 25 फरवरी से पहले, तो दोस्तों तो आपने देखा होगा हेडिंग की ये फायर एंड सेफ्टी जॉब से रिलेटेड है। तो दोस्तों फायर एंड सेफ्टी एक डेजिग्नेशन है, उसके अलावा फायर एंड सेफ्टी के अलावा और भी है जो आप कन्वीनियंट होगा उस पर आप अप्लाई कीजिएगा, लेकिन जिसमें आप कन्वीनियंट नहीं होगा आप अपने फ्रेंड वगैरह को शेयर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों क्या माजरा है और क्या ये ओपनिंग है पूरा आपको मैं डिटेल में लेके चलता हूँ दोस्तों। तो ये जो ओपनिंग है दोस्तों रिक्रूटमेंट ऑफ टेक्नीशियन, तो कौन कौन से पोस्ट के लिए दोस्तों वो मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ। जो इंपॉर्टेंट डेट है वो एक बार फिर से हाईलाइट कर देता हूँ, कल से ये शुरू होने वाला है दोस्तों। फायर एंड सेफ्टी चैनल जो भी है वो अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन ये जो मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ आज मैं सबसे पहले मैं आपको अपडेट दे रहा हूँ। तो दोस्तों इसी तरह की आपको अगर आपको चाहिए पहले ही तो आप वीडियो पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की नोटिफिकेशन आती रहेगी आपको। अगर आप इंटरेस्टेड नहीं है तो दोस्तों सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि इस तरह की ही आपको नोटिफिकेशन फ्यूचर में मिलती रहेगी, फायर एंड सेफ्टी जॉब से रिलेटेड भी, फायर एंड सेफ्टी टॉपिक से रिलेटेड भी। तो दोस्तों कमेंसमेंट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन तो दोस्तों कल से शुरू होने वाला है, कब तक चलेगा? 25 फरवरी 2023 तक चलने वाला है। उसके बाद दोस्तों इसमें मैं बात करने वाला असिस्टेंट प्रोसेस टेक्नीशियन हो गया, फिर उसके बाद असिस्टेंट बॉयलर टेक्नीशियन हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों मुद्दे की बात यह है असिस्टेंट फायर सेफ्टी ऑपरेटर। तो दोस्तों इसका काम क्या होता है वो भी मैं बताऊंगा और इसके लिए क्या रिक्वायरमेंट है वो भी सब बताऊंगा। तो पहले ये देख लें, जो बंदा ट्वेल्थ साइंस से पास है उनके लिए है, और उसके साथ रिक्वायरमेंट जो है सेफ्टी से रिलेटेड, I mean fire से related certificate in basic fire fighting course होना चाहिए। कहाँ से? Fire fighting from state fire training centre. तो दोस्तों ये आप ध्यान में रखना कहाँ से होता है। अब ये नहीं किसी भी प्राइवेट इंस्टीट्यूट से कर लिया जो वैलिड नहीं है तो वो करके मतलब नहीं दोस्तों। तो यहाँ पे कहाँ बताया जा रहा है वो आप देखिए, आप ध्यान से देखिए video. Certificate in basic fire fighting course from the state fire technical centre, एक वो हो गया। The duration of the course should be six month, छः महीने तक का कम से कम होना चाहिए। उसके बाद और क्या रिक्वायरमेंट है, और जैसे यहाँ मैंने आपको पहले बताया affiliation recognise from the concern state government. तो दोस्तों किसी भी स्टेट गवर्नमेंट हो, महाराष्ट्र से हो या यूपी से हो, बिहार से हो, चेन्नई से हो, किसी भी स्टेट टेक्निकल बोर्ड की <clears throat> ये बात करें गवर्नमेंट स्टेट बोर्ड, या नहीं तो दूसरा जो अगर उस बंदे के पास फायर का है तो सब ऑफिसर कोर्स किया बंदा, नागपुर फायर कॉलेज जो है वो भी एक प्रोमिनेंट कॉलेज है, वहाँ से किया तो भी चलेगा, या नहीं तो बंदा 60% marks aggregate marks in the diploma in fire and safety such institute and course should be have affiliation recognition from the concerned state government. तो दोस्तों कोई भी स्टेट गवर्नमेंट हो, इसमें से दोस्तों जो फायर सर्विस इंजीनियरिंग वो भी कंसिडर किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों 50% aggregate marks for the candidate belong to the S C S T and P W B D, तो इन लोगों के लिए भी दोस्तों फिफ्टी परसेंट का मार्क्स दिया गया। और उसके साथ दोस्तों valid heavy vehicle driving licence. तो दोस्तों ये सब रिक्वायरमेंट है। ओपनिंग यहाँ आप देख सकते हो कितनी सारी ओपनिंग है दोस्तों, अठारह से ज़्यादा ओपनिंग है। और यहाँ पे पूरा ये दिया गया कि एससी के लिए कितना है। और ये और दूसरी इंपॉर्टेंट जो मैं आपको लेके चलता हूँ, हाईलाइट करता हूँ, पूरा डिस्कस करना दोस्तों इसमें टाइम चलेगा, लेकिन मैं आपको मेन मेन पॉइंट हाईलाइट कर देता हूँ कि दोस्तों इंडियन बंदा हो, ये हो गया, ये तो जनरल हो गया दोस्तों। और क्या मैं आपको हाईलाइट करता हूँ, हाँ इसमें मैं इन फायर एंड सेफ्टी ऑपरेटर का काम क्या रहेगा दोस्तों वो मैं आपको हाईलाइट कर देता हूँ दोस्तों। तो चलिए मैं इसको हाईलाइट कर जूम करता हूँ और इसमें देख सकते हैं driving all type of vehicle during normal emergency situation आना चाहिए बंदे को नॉर्मल इमरजेंसी सिचुएशन हो या नॉर्मल सिचुएशन हो, चेकिंग हो गया, टेस्टिंग हो गया and upkeep the fire fighting equipment, fire vehicle and their system. तो दोस्तों वो उसका ध्यान देखना है, फायर फाइटिंग सिस्टम जो भी हो गया, फायर प्रोटेक्शन, चाहे वो फायर अलार्म हो गया, कम्युनिकेशन सिस्टम हो गया, एफ हो गया, फायर एक्सटिंग्विशर हो गया, बहुत सारे दोस्तों यहाँ आप डिटेल में मैं बताने वाला हूँ जो आप देख लीजिएगा यहाँ पे। Attend to the emergency inside outside refinery, तो जो रिफाइनरी के अंदर, रिफाइनरी के बाहर जो भी इमरजेंसी वगैरह वो बंदा डील कर रहे हैं। Checking of work permit, the conducting the fire and safety training. तो दोस्तों कोई भी फायर एंड सेफ्टी का बंदा पता ही होगा चेकिंग वर्क परमिट कैसे चेक करते हैं। उसके बाद फायर एंड सेफ्टी ट्रेनिंग हो गया, फिर उसके बाद फायर कंट्रोल रूम हो गया, फायर एंड सेफ्टी रिकॉर्ड्स हो गया, assisting the process personal personnel during the firefighting operation and emergency, driving ambulance, help in casualty with the first aid, taking inventory of all firefighting system, equipment and all. तो दोस्तों यहाँ पूरा डिटेल दिया हुआ दोस्तों क्या काम करना रहेगा वो आपको यहाँ से मिल जाएगा पूरा डिटेल में। अब यहाँ हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट वो मैं आपको हाईलाइट करता हूँ। मिनिमम एज जो है दोस्तों अठारह साल रिक्वायर्ड है और उसके साथ दोस्तों मैक्सिमम एज लिमिट पच्चीस है दोस्तों। लेकिन अगर एस सी एस टी या और भी क्राइटेरिया उसमें बैठ बैठेगा तो हो सकता है और भी कम हो या और भी सॉरी और भी ज़्यादा हो सके। उसके बाद सिलेक्शन मेथोडोलॉजी मेथोडोलॉजी क्या है दोस्तों, सिलेक्शन का प्रोसीजर वगैरह यहाँ आप देख सकते हो क्या है सिलेक्शन का procedure. Like candidate fulfilling all of all of the mentioned eligibility criteria for respective position will be called for a computer based test, तो जिसे हम लोग सीबीटी शॉर्ट में बोलते हैं, comprising of general aptitude test हो गया, टेक्निकल हो गया एंड प्रोफेशनल। तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हो कि फायर एंड सेफ्टी के लिए इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है। तो ये सेक्शन आप जब पढ़िएगा डाउनलोड करेंगे तो आपको पूरा डिटेल मिल जाएगा। कंसेशन एंड रिलैक्सेशन किन लोगों को दिया गया वो यहाँ मेंशन है दोस्तों, आप यहाँ अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा आप कौन से कैटेगरी में कौन सा कंसेशन और रिलैक्सेशन ले सकते हैं आप। फिर इसके बाद दोस्तों ई डब्ल्यू एस कैटेगरी हो गया, O B C non creamy category हो गया, फिजिकल एंड मेडिकल फिटनेस क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ से आपको ये मालूम पड़ जाएगा। फिर उसके बाद दोस्तों मूव करता हूँ remuneration package on cost to the company. दोस्तों यहाँ पे बताया गया कितना पे होगा इसके लिए। Remuneration for all the above position will be approximately साढ़े सात लाख का per annum on cost to the company basis. तो तो पे स्केल जो दोस्तों सत्ताईस हज़ार पाँच सौ से लेकर के एक लाख के तक के बीच का है। तो दोस्तों ये जो है मिनिमम बताएगा साढ़े सात लाख पर एनम का। उसके बाद दोस्तों selected candidate will join in HPCL Hindustan Petrol Corporation Limited in R zero seven grade. तो इस ग्रेड पे दोस्तों उनको बहाली होगी, उनका सिलेक्शन होगा। They will be on probation period for the six month. Six month तो दोस्तों प्रोबेशन पीरियड रहेगा। After the completion of probation period they will be considered for the confirmation subject to satisfactory performance during probation period. The confirmation in service would also be the subject to the verification and redundant and verification of the cost. तो ये आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं हाईलाइट करता हूँ, हाउ टू अप्लाई। तो दोस्तों अप्लाई कैसे करना वो आपको एक छोटा छोटा उदाहरण दे देता हूँ। लाइक कैंडिडेट, ये आपको वेबसाइट पे जाना दोस्तों। इस वेबसाइट में जाने के बाद दोस्तों पूरा डिटेल दिया दोस्तों, क्लिक करना है, कैरियर पे जाना है, कैरियर पे जॉब ओपनिंग पे जाना है। और जॉब ओपनिंग के बाद दोस्तों ये भी एक और ऐड कर देता हूँ, जॉब ओपनिंग के बाद आपको रिक्रूटमेंट में दोस्तों ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ वो आपको मिल जाएगा। तो चाहे आप सेफ्टी फायर एंड सेफ्टी का अगर आपके पास चैनल है तो भी आप यहाँ से डाउनलोड करके बना सकते हो, या अगर आप कैंडिडेट है अप्लाई करना चाहते हो तो भी यहाँ पे आप जा सकते बना आई मीन डाउनलोड कर सकते हो। एडवर्टाइज पोजीशन यहाँ पे है दोस्तों, ये इस पोजीशन पे आपको यहाँ मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों visiting the website candidate should soft copy at least for the, तो दोस्तों ये जो आप फॉर्मेट रहेगा वो 200 के बी से अंदर रहना चाहिए, आपको ध्यान रहना है। Upon submission online application system will generate 12 digit application, ये वो अगर आप यहाँ से एक एक पॉइंट देख लीजिएगा दोस्तों। Important point to be note on application and selection procedure वो हो गया। फिर उसके बाद uh, आपको नीचे लेके चलता हूँ और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट वो मैं हाईलाइट, हाँ दोस्तों पेमेंट आपको पे करना रहेगा दोस्तों, मुझे नहीं गवर्नमेंट को पे करना रहेगा। इतना दोस्तों आपको रिस्क लेना चाहिए मेरे हिसाब से। और ये मत सोचो यार कि इतने कम वैकेंसी मेरा नंबर आएगा कि नहीं आएगा। देखो रिस्क लेना पड़ेगा, पाँच सौ और नब्बे रुपये की बात है, तो मेरे हिसाब से आपको रिकमेंडेशन आप अप्लाई करना चाहिए दोस्तों। ओ बी सी एंड के लिए require to pay non refundable amount of पाँच सौ नब्बे दोस्तों, यहाँ आप देख रहे हो पाँच सौ नब्बे आपको पे करना रहेगा। लेकिन दोस्तों मेरे ख्याल से जी एस टी वगैरह लगे हो सकता है और भी कुछ हो। एस सी एस टी और पी डब्ल्यू बी डी जो है फिजिकली क्या है उसका फ्लो मुझे भी नहीं मालूम था। P W B D candidate are exempted from the payment of application fee. तो दोस्तों इन लोगों का फ़ी माफ़ रहेगा, एग्जेम्प्टेड किया गया इनको। और उसके बाद दोस्तों मोड ऑफ पेमेंट कैसे करना है ये आप यहाँ देख लीजिएगा। फिर उसके बाद दोस्तों अदर जनरल इंस्ट्रक्शन वगैरह देख लीजिएगा। ऑल क्वेरीज, तो दोस्तों ये वेबसाइट भी आप ध्यान से रखिएगा दोस्तों, ये जो वेबसाइट है all queries pertaining to recruitment selection process may be address to the recruitment. तो दोस्तों इस ईमेल एड्रेस को भी ध्यान रखिएगा, अगर कुछ फर्दर आपको कोई प्रोसीजर जाना रहे तो इस पर आप कोऑर्डिनेट कर सकते हो। फिर उसके बाद दोस्तों और नीचे आते हैं, एंड ऑफ द डॉक्यूमेंट होगा दोस्तों। तो दोस्तों मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि कैसे डाउनलोड करना है इस पीडीएफ को भी, तो आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। फिर से मैं आपको एक बार और दिखा देता हूँ, यहाँ पे जा कर के इस तरह करके आप डाउनलोड कर सकते हो। डायरेक्ट मैं उधर ही लेके जाता हूँ। ये जो पोजीशन दिख रहा है, कैरियर में जाना है, कैरियर में जॉब ओपनिंग पे जाना है। जॉब ओपनिंग के बाद दोस्तों लिस्ट रहेगा जो इस पोजीशन, जो इस ओपनिंग का है दोस्तों, वहाँ से आपको रिक्रूटमेंट वाला मिल जाएगा। तो दोस्तों इसी तरह की फायर एंड सेफ्टी जॉब से रिलेटेड, फायर एंड सेफ्टी टॉपिक से रिलेटेड अगर हमारे साथ नहीं जुड़ा दोस्तों तो जुड़ जाइए, ताकि इस तरह की आपकी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो से वीडियो से अगर आपका कुछ फ़ायदा हुआ है, अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा, ताकि दोस्तों मुझे मोटिवेशन मिले और आपके लिए लोगों के लिए इस तरह की वीडियो और मैं भी जल्दी से जल्दी आप लोगों के लिए लाता रहूँ। तो दोस्तों wish you all the best and thank you very much.